प्राइब दोस्तों मैं भी नीटा हुटा आज आपको केक बनाना तिकाँ मेंगे पहले हम लेंगे दो कप मैदा पिर हम इसके डालेंगे एक से सवा चमच करी पेकिन पाउडर एक चमच 3-4 चमच सोड़ा और पिंच आप सॉल्ट इन सब को मचे जचान लेंगे पढ़ें झाले खेद से चमच करेदा शादे से जलेंगे हम तरहनाि मेलमी प्रहुटा के टीचरदे से घरे साइब साध्स बॉल एंड बटर मिक्स करके फिर हम डालेंगे लगबग हाफ कप के करीड पीसी हुई चीली यह अपने स्वाथ के हमसार में मीचाल कम जादा कर सकते हैं हम इसके कम इसे जालें यहां पर मिल्क मेट का इसके माल करेंगे इसमें अच्छे से पहले फैट लेने हो इसमें हम आज्टा कर से करी मिल्क डालेंगे जूद आप जो है खुदा करके डालें ताक्कि अबकर बैटर जो हो जादा पत्लाना हो हुए अब हम थोड़ा थोड़ा इसमें कटें बैटरी लें मिक्टो ड्राइए इंडिडेंस से उनको डालेंगे एक साथ नहीं डालना उनको दो तीन बाल करके मिक्स करना इसलिए कि लहुच ना पड़ें इसमें कि अब हमारा बेटरी इतना उत्य शक आपशल ने नहीं है करें तो नीचे लाइप उसमें किरते रहें बस यह हमारा केक का बैटर तयार हो गया अब इसमें लांस्ट में हम डालेंगे लेमन जूस एक या लगब एक चम्मच के करीब विनेडर डालेंगे जिसे कि हमारा केक जो है बहुत ही स्पॉंजी और प्लुफी बनेगा है इसको बिदेगर मिलाते ही हमारा कितना सॉफ्ट हो गया बैटर अब हम एक कडाई लेंगे उसमें थोड़ा सा नमक जो मारे नॉर्मल सॉल्ट होता है यह मेरा थोड़ा ब्रॉंड सॉल्ट इसले रिख रहा है कि मैंने इसको रियूस किया हुआ है अब इसके पर में कि रखते स देंगे में अच में लगवक दस मिनट के लिए जैसे हम ओवन को प्रीहिट करते हैं जैसे इसे प्रीहिट करेंगे उसके बाद चुपमारा बैटा है उसे हम अपने इसमें केक टीन में जो हमने पहले से ग्रीस करके रखाए उसमें डालेंगे अब बन गया है अब हम इसे चेक करते हैं इस तरीके से देखेंगे देख़ेगा हमाई नई बिल्कुल सापयाने हमारा केक बनके तएर हमारा के त्यार हो गया है इसे थोड़ा देल निकाल के बाहर थंडा करने रगेंगे इस तरीके से फिर 10 निर बादी से दी मोल्ड करेंगे अब बटर पेपर है इसे हमाटा देंगे अब इसे हमारा केक कितना स्पंजी और फ्लफी बनाया है अब इसे ठंडा वांतेंगे पूरी तरह पूरी तरह पहुं आइसीं करके सुझाएंगे आप लोगों के रहतें में बहुत पसंदाई होगी अगर आई है तो प्लीज इसे बनाएं और मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करें जिन्हों ने अभी तक मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज करें